आप सभी का स्वागत है सक्सेस KEY98 के चैनल के ऊपर। जो भी चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा, ताकि हर एक क्लास का अपडेट कम से कम आपके फोन पर चला जाए और आपका एक भी क्लास बिल्कुल भी जो है वो मिस ना हो। और आज देखेंगे 8 से 10 फरवरी के एग्जाम, Ntpc एग्जाम में जो क्वेश्चन आपके जीके जीएस से बने हैं और जितने भी क्वेश्चन अपने चैनल के ऊपर करवाता हूं वो सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो 100% रियल होते हैं। और मैं बराबर बोलता हूं, जो भी एनालाइज करवाता है आप कम से कम अपने आप को जज करो कि आउट ऑफ दिस कितना स्कोर कर पाते हैं या आप कितने क्वेश्चन के आंसर जो है आप सभी को पता होता अगर आप एग्जाम में बैठे होते तो। और इसका pdf जो है आप सभी बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। कहां से? तो सक्सेस KEY98 के टेलीग्राम वाले ग्रुप से, क्योंकि आप सभी को पता है pdf काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट हो रहा है। और आपका ग्रुप डी का एग्जाम आने वाला है, एमटीएस का एग्जाम आने वाला है, 10+2 एसएससी का एग्जाम आने वाला है। और ये सारे एग्जाम कौन कंडक्ट करवा रहा है? तो एसएससी। तो इसका सारा pdf टेलीग्राम के ग्रुप से जाकर आप सभी बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ग्रुप का नाम क्या है आपका? सक्सेस जगह छोड़कर KEY98। तो देखते हैं क्वेश्चन आज के एग्जाम में क्या-क्या बना है 3 दिन के, 8 9 10। पहला क्वेश्चन, पहली पशुधन जनगणना कब की गई थी? तो आपका 1919 में। दूसरा आपसे पूछा गया है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति संबंधित है? तो अनुच्छेद 52। मैन बुकर प्राइज 2018 का किसको दिया गया है? याद रखिएगा दो तीन चीज इसमें अच्छे तरीके जितने लोग भी देख रहे हैं। अन्ना बंस को दिया गया था उनका किताब किसके लिए? मिल्क मैन के लिए। आप याद रखिएगा मैन बुकर प्राइज 2018 का अवार्ड किसको दिया गया है? मिल्क मैन उपन्यास के लिए दिया गया है। किसको? अन्ना बंस को। अगला सीईओ गूगल कौन है? सुंदर पिचाई। आगरा सिटी का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो सिकंदर लोदी के द्वारा 1504 में। अच्छा, एंड ऑफ इमेजिनेशन ये जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखा गया? आप हालांकि जो पुस्तक का नाम है वो हिंदी और इंग्लिश में एक ही होता है। यह पुस्तक लिखा गया आपका अरुंधति रॉय के द्वारा। केदारनाथ मंदिर कहां पर है? किस राज्य में? उत्तराखंड में। दिल्ली से दौलताबाद जिसने अपनी राजधानी स्थानांतरित कर दी थी वो कौन थे? मोहम्मद बिन तुगलक 1327 में। पहले चेयरमैन अध्यक्ष कौन थे राज्यसभा के? डॉक्टर सर्वपल्ली राधा राधाकृष्णन। अच्छा, नाबार्ड का गठन कब हुआ था? तो 1982 में। अच्छा, orange national park, Orang national park कहां पर है? तो ये आसाम में। और इस, इस जो नेशनल पार्क है इसको क्या बोलते हैं? मिनी काजीरंगा भी बोलते हैं, याद रखिएगा। मिशन इंद्रधनुष ये किससे संबंधित है? तो टीकाकरण से। ड्राई आइस का फॉर्मूला CO2 सभी को पता होना चाहिए।
यहां पर मैकमोहन होगा, मैकमोहन रेखा जो है वो किन दो देशों के बीच की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो भारत और चीन, ठीक है, मनमोहन हो गया है, उसको करेक्ट, उसको मैं pdf में सही कर दूंगा। आर्टिकल चौहत्तर किससे संबंधित है? तो आप सभी को पता होना चाहिए, attorney general of India option के अकॉर्डिंग। अच्छा, आईपीएल 2020 में कितने राज्य या बोल सकते हो कितने टीम ने जो है वो भाग लिया था? तो आठ टीम खेली थी आईपीएल 2020 में, और कहां हुआ था ये? तो अबू धाबी में। अच्छा, मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा है? दो, सभी को पता होना चाहिए, फोबस और डेमियोस। अगला, मोले नेशनल पार्क कहां पर है? गोवा में, दक्षिण गोवा में है ये वाला। डीआरडीओ का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ अंठावन में। Queen of Arabian sea question repeat है, कोची को बोलते हैं, ये भी क्वेश्चन रिपीट है। ओएनजीसी का हेडक्वार्टर दिल्ली, ये भी क्वेश्चन रिपीट है। ये वाला क्वेश्चन भी आपका रिपीट किया गया है। भारत के संविधान का संविधान सभा ने कब अपनाया था? तो 26 नवंबर उन, उन, उन्नीस सौ उनचास को। किस देश का संविधान सबसे बड़ा है? हाथ से लिखा हुआ, रिटर्न, हैंड रिटर्न, तो भारत का। अगला, यूएनएससी यानी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबर कितने हैं? पांच। और नॉन परमानेंट की बात करें तो आपको बताया था ना कितना है? दस नॉन परमानेंट, और परमानेंट कितना है? तो दस है। किताबुल हिंद जो पुस्तक है यह किसके द्वारा लिखा गया है? अल बिरून के द्वारा। संसद का संयुक्त सत्र किस अनुच्छेद किस अनुच्छेद के तहत आता है? तो आर्टिकल 108 के तहत। pdf का फुल फॉर्म काफी बार पूछा गया, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। अगला, मोजोली आइसलैंड किस नदी के, बहुत ये क्वेश्चन भी रिपीट है, चार पांच बार पूछा गया इसी बार ntpc के एग्जाम में। ब्रह्मपुत्र नदी। अच्छा, आर के लक्ष्मण जो है वो क्या थे? तो यह एक कार्टूनिस्ट थे। अच्छा, इंडिया की खोज किस को, यहाँ पर भारत को कौन बचाता है लिखा है, डिस्कवर होगा, यानी भारत का खोज किसने किया था? हालांकि इतिहास बहुत गलत पढ़ाया गया है, भारत का खोज कभी किया नहीं गया है, ये भारत आने का रास्ता बताए थे कौन? वास्को डागामा। और क्वेश्चन पे था भारत का खोज किसने किया था, तो हालांकि इसका आंसर भी क्या बोलते हैं आप सभी, तो वास्को डागामा। अगला, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई है? धर्मपल्ला के द्वारा। अगला, ब्रह्मोस किन दो देश के द्वारा बनाया गया? तो भारत और रूस। डब्ल्यूटीओ के कौन अध्यक्ष थे जिन्होंने हाल फिलहाल में रिजाइन दे दिया है? रोबर्टो एजेवेडो। अगला, सिल्क रेशम की उत्पत्ति कहां से हुई है? तो कोकुन रेशम की सिल्क बोलते हैं ना। अगला, इसरो का पहला चेयरपर्सन कौन था? विक्रम साराभाई। एफटीटीपी का full form fibre to the premises. अगला, इग्निटेड माइंड्स इसके लेखक कौन है? तो एपीजे अब्दुल कलाम। अच्छा, अगला, मेघदूत मेघदूतम किसके द्वारा लिखा गया है? ये तो कालिदास के द्वारा। रेड डेटा बुक में कौन सी प्रजाति है? तो लुप्तप्राय प्रजाति। अच्छा, UN day for clean air, एक क्वेश्चन ये पूछा गया है थोड़ा हटकर, स्वच्छ आयु के लिए संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाते हैं? तो 7 सितंबर को। अच्छा, अगर एग्जाम में पूछ दे कि संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाते हैं, तो अब आंसर क्या हो जाएगा? तब आंसर हो जाएगा आपका 24 अक्टूबर। ये हालांकि ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में 4-5 बार पूछा गया है। अच्छा, एक सौ, एक सौ दिन की रोजगार की गारंटी कौन देता है? मनरेगा। डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? विश्व व्यापार संगठन का, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। मधुबनी पेंटिंग जो है वो किस राज्य से संबंधित है? बिहार से। असहयोग आंदोलन कब चालू हुआ था? 1920 में, खिलाफत मूवमेंट के ठीक बाद। उन्नीस सौ तिरासी के वर्ल्ड कप में क्रिकेट में इंडियन टीम के कैप्टन कौन था? कपिल देव। रूस के सहयोग से किस पावर प्लांट का निर्माण किया गया था, ये आपको बताना था। आप सभी को पता है भिलाई और बोकारो स्टील प्लांट, ये दोनों। अगला, झांसी की रानी की मृत्यु कब हुई थी? 17 जून अठारह सौ अंठावन को। अठारह सौ तिरपन में रेल कहां से कहां चली थी? तो बॉम्बे से थाने के बीच में। काफी बार अगर बोलोगे सबसे ज्यादा कौन सा क्वेश्चन रिपीट हुआ इस बार एनटीपीसी के एग्जाम में, तो यही वाला। डब्ल्यूईपी का full form wired equivalent privacy. पहला स्पेस सैटेलाइट कौन सा है? Sputnik 1। Indian National Congress के चेयरपर्सन कौन थे पहले अध्यक्ष? उमेश चंद्र बनर्जी। अठारह सत्तावन का विद्रोह कहां चालू हुआ था? बैरकपुर से मंगल पांडे के द्वारा। इंडियन प्रीमियर लीग 2020 का संस्करण कौन सा था? ये वाला तेरहवां था ये वाला एडिशन। अच्छा, एक क्वेश्चन आपका था, ब्रह्मोस मिसाइल जो है का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो ब्रह्मपुत्र और मोसोकावा नदी के ऊपर। अलका एलिफेंटा केव वो जो है वो किस भगवान को समर्पित है? तो आपका भगवान शिव के लिए। अगला, विंग कमांडर अभिनंदन ने जो है वो अपना विमान कहाँ उतारा था? कश्मीर। कश्मीर मतलब पीओके, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में, याद रखिएगा। वर्ल्ड बैंक का गठन विश्व बैंक का 1944 में हुआ था। अच्छा, राष्ट्र विज्ञान अकादमी का गठन कब हुआ था? 7 जनवरी 1935 को। अच्छा, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने 2019 में थाईलैंड के राजा के रूप में ताज पहनाया गया था? तो राजा महा, क्या नाम है इनका? वजीर, वजीर लोंग, लोंग कॉर्न, ठीक है। अगला एक क्वेश्चन आपका रीजनिंग का क्वेश्चन है ये वाला। अगर गाय नेपाल का राष्ट्र पशु है तो भारत का, तो सभी को पता है टाइगर। गौतम बुद्धा का जन्म कहाँ हुआ? लुम्बिनी नेपाल में। कॉमन क्वेश्चन, ये क्वेश्चन रिपीटेड है ये वाला भी। मानव शरीर में विली कहाँ पाया जाता है? तो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत में। अच्छा, इसको अरेंज करना है आपको साइज के अनुसार, तो सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा केबी है, उसके बाद एमबी, फिर जीबी, फिर टीबी। अगर बड़े छोटा बोला तो क्या होता है आंसर? पहला टीबी, टेरा।
गीगाबाइट, एमबी, फिर आपका केबी, ठीक है। अगला, किस किस विश्वविद्यालय ने पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किया था, ये आपसे पूछ लिया गया, तो आंसर क्या होगा आपका? पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय ने। अच्छा, नियाग्रा फॉल्स किस दो कंट्री के बीच स्थित है? तो कनाडा और आपका अमेरिका के बीच में। अच्छा, एक क्वेश्चन ये वाला है जो आपके ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि वहां पर ऑप्शन था क्या। 10 लाख और 1 करोड़ के बीच बीच की ऋण राशि किस योजना के तहत दी जाती है? तो एमएसएमई के लोन जो छोटे उद्योग है उनको भी दिया जाता है, या फिर स्टार्टअप लोन के तहत, या फिर स्टार्टअप इंडिया के तहत भी दिया जाता है। वहां पर ऑप्शन क्या था उसके ऊपर डिपेंड करता है इसका आंसर क्या होगा। अगला, निम्नलिखित में से किस आईआईटी संस्थान ने 2019 में पहली रैंक प्राप्त की थी? तो आईआईटी मद्रास ने। राष्ट्र खेल पुरस्कार पुरुष में कैटेगरी में 2020 के विजेता कौन थे? तो उत्तर क्या होगा? वायुसेना के खेल नियंत्रण बोर्ड, ठीक है, इनको दिया गया था। अच्छा, जो जनरल थे डायर, उनको किसने मारा था? उधम सिंह ने। कॉमन क्वेश्चन ये वाला। मैंगो का साइंटिफिक नेम क्या है? तो ये भी क्वेश्चन हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? अपर हाउस को राज्यसभा, लोअर हाउस को क्या बोलते हैं? लोकसभा। अगला, निम्नलिखित में से किसने कहा था एकला चलो रे, ये गीत किसने लिखा है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने 1905 में। अगला, कोलकाता बंदरगाह किस नदी के तट पर है? तो उत्तर हुगली होगा। अगला, 2020 का जो मेडिसिन के लिए अवार्ड दिया गया नोबेल पुरस्कार ना इतने लोगों को, वो किसकी खोज के लिए दिया गया था? तो हेपेटाइटिस सी वायरस के लिए। अगला एक क्वेश्चन हमारा ये था, अठारह सत्तावन की क्रांति के दौरान ब्रिटिश सेना ने सबसे पहले किसे गिरफ्तार किया था? मंगल पांडे को। निम्नलिखित में से कौन सा लैंडलॉक देश है? और ऑप्शन में जो सही था आपका वो क्या था? पराग्वे। अगला एक क्वेश्चन हमारा ये था कि कौन सा राज्य पासेस करता है केरल, केरल लैटिट्यूड को? तो तमिलनाडु। योजना आयोग जो था उसको किससे बदल दिया गया? नीति आयोग में। अच्छा, एक क्वेश्चन ये था भूटान से लेकर कि भूटिया जनजाति, हालांकि सबसे ज्यादा भूटान में पाया जाता है ये जनजाति, लेकिन भारत के किस राज्य में, राज्य पूछ लिया गया है, तो सिक्किम राज्य में। अगला, चंपारण सत्याग्रह निम्नलिखित में से कौन सी चाल इंडिगो खेती से संबंधित है? तो आपका क्या होगा? चंपारण सत्याग्रह, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी इंडिगो फार्मिंग से रिलेटेड है, कौन सा मूवमेंट? तो चंपारण सत्याग्रह। निम्नलिखित में से कौन सा देश अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक है, यानी मिका का, माइका का? तो चीन, इंडिया नहीं होगा। 2019 में अंग्रेजी में भारतीय साहित्य का ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? अमिताभ घोष को 2019 में। अगला, Ministry of of road and transport highway कौन था अक्टूबर 2020 में? तो नितिन गडकरी। आसान क्वेश्चन है, अभी भी यही है। अगला, हर्षवर्धन के दरबारी कवि कौन थे? बाना बाणाभट्टा। फोर्स का एसआई यूनिट न्यूटन, आसान क्वेश्चन। अगला, शारदा एक्ट ये किससे जुड़ा हुआ है? शारदा अधिनियम तो बाल विवाह पर लगाम लगाने से जुड़ा हुआ है ये शारदा एक्ट। अगला एक क्वेश्चन पूछा गया था, रिलेटिविटी का थ्योरी किसके द्वारा दिया गया? कॉमन क्वेश्चन है, अल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा। एसएमपीएस का फुल फॉर्म पूछा गया, वो भी कंप्यूटर में, तो switching mode power supply. Well का full form Bharat heavy electrical limited. अच्छा, एक क्वेश्चन ये था कि न्याय समीक्षा की शक्ति को लेख में शामिल किया गया किस अनुच्छेद के अंदर? तो दो के अंदर दिया गया है, आर्टिकल 32 और 226 दोनों के अंदर। यहां पर ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है कि ऑप्शन में वहां पर था क्या। भूमिहीन ग्रामीण किसानों के लिए एलआईसी के द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है? आम आदमी बीमा योजना। अगला, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने पहली बार समुद्र में लड़ाई लड़ी थी? चोला वंश ने। FIFA cup, FIFA club world cup final 2019 का विजेता कौन था? तो कौन सा क्लब था आपका? लिवरपूल एफसी। अच्छा, एक क्वेश्चन था, वुवन जो लॉन्च किया गया था इसरो के द्वारा, यह क्या था? यह जियो पोर्टल मैप एक्सप्लोरर था, ठीक है, याद रखिएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी ह्यूमन आई यानी आंखों संबंधित है? ऑप्शन में दिया गया था आपका ये वाला, तो यही हमारा सही आंसर होगा। अच्छा, ये क्वेश्चन तीन चार बार रिपीट किया गया, तो इसको एक बार अच्छे से देख लो। कौन सा राज सात बहनों के जो लिस्ट है उसमें शामिल नहीं है? सेवन सिस्टर, तो सात राज्य कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड और त्रिपुरा, ये सात हैं। ऑप्शन में सिक्किम था, तो ये हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सिक्किम। अच्छा, N H R N H R C, ठीक है, इसका फॉर्म कब हुआ था? ये भी क्वेश्चन काफी बार रिपीट किया गया, 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है, नेशनल ह्यूमन राइट काउंसिल। अगला, निम्नलिखित में से किसने वैज्ञानिक नामकरण प्रणाली की शुरुआत की थी? तो कार्ल लिनियस ने। अगला, नैरोकोटिक्स डिपार्टमेंट का गठन कब हुआ था? 1986 में। नेशनल हैंडलूम डे कब मनाते हैं? 7 अगस्त को। अगला, किस पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योगों को प्राथमिकता दी गई थी? तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है। Red panda winter carnival festival जो है वो किस राज्य मनाते हैं? सिक्किम में। स्टडी ऑफ सेलो क्या बोलते हैं? साइटोलॉजी। अगला, यूएनओ का पहला अध्यक्ष कौन था आपका? पॉल हेनरी स्पार्क, राइट। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तक पौधे में पानी के परिवहन के लिए जिम्मेदार है? तो फोलम या जाइलम, ठीक है।
अगला, ईवीएम का फुल फॉर्म पूछा गया, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। ब्रह्मो समाज इसका स्थापना कहां पर हुआ था? 20 अगस्त 1828 को कलकत्ता में राजा राम मोहन रॉय के द्वारा। एक क्वेश्चन पूछा गया हमसे, हमसे क्वाशियोरकोर रोग की कमी के कारण किस प्रोटीन की कमी के कारण प्रोटीन के कमी के कारण होता है। अगला एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया, कल्पना चावला का जो मृत्यु हुआ था वो कौन से अंतरिक्ष यान में हुआ था? तो S T S one zero seven, याद रखिएगा, स्पेस शटल कोलंबिया की उड़ान S T S one zero seven में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में कुल चीनी उत्पादन का एक बट्टा तीन उत्पादन करता है? उत्तर प्रदेश, आपको पता भी होना चाहिए। अगला, भारत का पहला ग्रीन मिशन कौन सा था? तो मोम, एम मोम, एम ओ एम, यानी मार्स ऑर्बिटर मिशन। अगला, अनुसूचित जनजातियों के लिए विकास के लिए कौन सी पंचवर्षीय योजना केंद्रित थी? तो सातवीं। विलाई, और ये क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं आपको स्टार्टिंग में ही। विशेष ओलंपिक कहां आयोजित किया गया था? स्पेशल ओलंपिक अबू धाबी में 2019 का। कोबोल का फुल फॉर्म काफी बार पूछा गया, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। गोदान गबन, ये जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखा गया है? मुंशी प्रेमचंद के द्वारा। लास्ट निजाम कौन थे? हैदराबाद के मीर उस्मान अली खान बहादुर। ठीक है, ये 17 क्वेश्चन मैंने करवाया है 3 दिन का, जो जेन्युइन क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में बना है। अब आप कमेंट करके बताना आउट ऑफ 117 आप कितने स्कोर कर पाते अगर आप आपके आज के एग्जाम में, या फिर आप 3 दिन में किसी भी दिन अगर आप एग्जाम में बैठे होते तो। और इसका सारा pdf जाकर आप सभी जो है टेलीग्राम वाले ग्रुप से फ्री में डाउनलोड कर लीजिएगा, ताकि आने वाले Shift में आपका सहायता हो पाए। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बेस्ट ऑफ लक, एग्जाम बहुत अच्छे से आप सभी दीजिएगा। ठीक है, चलिए।